नमस्कार, स्वागत है आपका cricket kesari में। मैं हूं आपके साथ प्रवीण यादव। Jasprit Bumrah की कप्तानी में भारतीय टीम इस समय आयरलैंड दौरे पर है, जहां दोनों टीमों के बीच तीन मैच की टी ट्वेंटी सीरीज खेली जा रही है, जिसका दूसरा मुकाबला कल रात खेला गया, जिसमें भारतीय टीम ने तैंतीस रन से जीत हासिल की और सीरीज में दो शून्य की अजेय बढ़त बना ली है। Team India की इस जीत में बल्ले से Rituraj Gaikwad और rinku singh का कमाल का प्रदर्शन देखने को मिला। वहीं गेंदबाजी में कप्तान jasprit bumrah ने घातक गेंदबाजी की और उनका अच्छा साथ दिया रवि बिश्नोई और प्रसिद्ध कृष्णा ने। टॉस हारकर पहले बैटिंग करने उतरी भारतीय टीम की शुरुआत कुछ खास नहीं रही थी और पावर प्ले के चौथे ओवर में ही यशस्वी जायसवाल उनतीस रन के स्कोर पर ग्यारह गेंदों पर अट्ठारह रन बनाकर क्रेग यंग का शिकार बने। इसके बाद अगले ही ओवर में तिलक वर्मा भी केवल एक रन बनाकर पवेलियन की तरफ चलते बने, लेकिन यहां से Rituraj Gaikwad और चार नंबर पर खेलने आए संजू सैमसन ने पारी को संभाला और तीसरे विकेट के लिए उनचास गेंदों पर इकहत्तर रन जोड़कर स्कोर को सौ के पार पहुंचाया। खराब फॉर्म से जूझ रहे सैमसंग ने इस मैच में छब्बीस गेंदों पर पांच चौके और एक छक्के की मदद से चालीस रनों की बेहतरीन पारी खेली, लेकिन एक बार फिर से बड़ा शॉट मारने के प्रयास में वो स्पिन गेंदबाज बेंजामिन वाइट की गेंद पर आउट हो गए और अपने अर्धशतक से चूक गए। लेकिन गायकवाड़ एक तरफ टिके रहे और अपने टी ट्वेंटी करियर का दूसरा अर्धशतक जड़ा। उन्होंने तिरालीस गेंदों पर छह चौके और एक छक्के की मदद से अंठावन रन की पारी खेली और सोलह ओवर में आउट हो गए। इसके बाद अंत के ओवरों में rinku singh और shivam dubey का धमाका देखने को मिला। पहले तो दोनों खिलाड़ियों ने कुछ गेंदें सेट होने के लिए ली, लेकिन उसके बाद तेजी से रन बटोरे। रिंकू ने इक्कीस गेंदों पर दो चौके और तीन छक्के की मदद से अड़तीस रन बनाए, जबकि shivam dubey ने सोलह गेंदों पर नाबाद बाईस रन की पारी खेली। इन दोनों बल्लेबाजों ने आखिरी के दो ओवर में पांच छक्के और एक चौके की मदद से बयालीस रन बनाए और टीम के स्कोर को बीस ओवर में चार विकेट पर एक सौ चौरासी रन तक पहुंचाया। इसके बाद टारगेट का पीछा करते हुए आयरलैंड को प्रसिद्ध कृष्णा ने तीसरे ओवर में उन्नीस रन के स्कोर पर दो झटके दिए। सबसे पहले पॉल स्टर्लिंग बिना खाता खोले आउट हुए और इसके बाद टकर को भी अपना खाता खोलने का मौका नहीं मिला। हैरी टकर भी सात रन बनाकर बिश्नोई का शिकार हुए। शुरुआती तीन झटके अट्ठाईस रन पर लगने के बाद एंड्रू बालबर्नी ने कर्टिस कैम्फर के साथ मिलकर स्कोर को तिरसठ रन तक पहुंचाया। कैम्फर ने अट्ठारह रन बनाए और रवि बिश्नोई का दूसरा शिकार बने। विकेट गिरते जा रहे थे एक तरफ से, लेकिन बालबर्नी एक छोर पर टिके हुए थे और उन्होंने शानदार बहत्तर रन की पारी खेली। उनके बल्ले से पांच चौके और चार छक्के देखने को मिले। मार्क अडायर ने भी तेईस रनों की पारी खेली, लेकिन कोई और बल्लेबाज ज्यादा कुछ खास नहीं कर पाया और आयरलैंड की टीम बीस ओवर में आठ विकेट पर एक सौ बावन रन ही बना पाई। भारत की तरफ से jasprit bumrah ने बेहतरीन गेंदबाजी करते हुए चार ओवर में सिर्फ पंद्रह रन देकर दो विकेट लिए। इस दौरान उन्होंने बीसवां ओवर मेडन विकेट डाला। उनके अलावा प्रसिद्ध कृष्णा और रवि बिश्नोई ने भी दो दो विकेट लिए। Player of the match Rinku Singh को उनकी शानदार पारी के लिए चुना गया। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। क्रिकेट से जुड़ी और भी ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए cricket kesari. धन्यवाद।